तेम छो मजामा एर मामा अरियाना के रोहतक में गुरुवार को रहुल बाबा और सुमिट प्लोटरा गेंग के बीच गेंग वोर में तीन लोगों की मोद हो गई है वहीं दो लोग गुलिय लगने से गायल है या वार्दा द्रोहतक के सोनिपद रोड स्थीत बल्याना मोड के नजिदिक सराप के ठेके बर हुई वहीं आज परीजोनों ने पोस्टमों में देरी होने के कारण दिल्ली रोड के मेडिकल मोड पर जाम लगा दिया इस दोरान पुलिस ने जाम लगाने वाले परीजोनों और ग्रामिनों को खटेड़ा और सड़क जाम खुलवाया पुलिस का गयना है कि इस मामले में पुलिस ने आरोपियों को गिरिपतार करने के लिए टीम गटित कर दिये वहीं देर साम पोस्ट मोटम के बाद तीन सवों को परियोनों को सोब दिया गया प्रत्मिक जानकारी से पता चलता है कि इस ट्रिपल मटर में लोरेंस बिश्णोई गेंग और उसके साथी काला जेठेडी गेंग का भी हाथ हो सकता है हलाकि पुलिस का कहिना है कि जाज के बाद ही सही जानकारी पता चल पाएगी पुलिस का कहिना है कि बोहर गाओं के पांच यूग ठेक एक बार बेठे थे इसी दुरान मोटर साइकल पर जवार होकर आये हमलावरों ने उन पर अंधा दून भाईरिंगी इसके बाद हमलावर वरार हो गए हमले की जिनमे वारी रावल बाबा गेंग ने सोचल मेडिया पर पोस्ट लिख कर ली है इस बयानक वारदात के दुरान मरने वालों में गे ये जानना चाते हो ना आखिर ये घटना कब हुई कैसे हुई और क्यों हुई इस हत्यकांट की फ्रंट साइड और इन साइड दोनों धियरी आज आपको हम बताएंगे देखो ममा पुलिस की प्रारंपिक जांट जे ये पता चलता है कि गुरू और रात गरिब 10 बजे बोह ये घटना इतनी तेजी से हुई कि उन युवकों को संबलने का मुका मिलता उस जे पहले उनके शरीर पर तब और तुर गोलिया दाग दी गई और आसपास में भगदर मज गई ठेके पर मुझूद बाकी लोग भी अपनी जान बचाने इदर उदर भागने लगे चिपने गे और फिर जब हमलावरों को ऐसाज हो गया कि हमारा काम हो चुका है वे तुरंट अपनी बाईकों पर सवार होकर रफू चक्त कर हो गये इस अत्यकान में पांच युवक गायल हुए मोके पर मुझूद कुछ लोग गायलों को जानते थे उन्होंने फोन कर गायलों के घर गोशित कर दिया बागी दोगा इलाज जारी है इस गटना के बाद रोतक आयम टिठाना के ऐसा चो इंस्पेक्टर दिलबाग ने बताया गी वारदात को अंजम देकर बागने वाले हमलावर में से दो हमलावर को पकड़ लिया गया है और उन से पुच्तात की जा रही है इ इस ट्रिपल मटर ने पूरे रोतक को भिला डला है उदर सोसल मीडिया पर आई एक पोस्ट ने आग में घीडालने का काम किया इस ट्रिपल मटर की जिम्मवारी सोसल मीडिया पोस्ट पर रहुल बाबा गेंग नली है उन्होंने सोसल मीडिया पर लिगा आज जो भी हुआ उसकी जिम्यवारी राहुल बापा गेंगलता है जो भी बीच में आवेगा मार दिया जाएगा ध्यानते रही हो अपने आगे पीछे देखकर हाला कि इस पोस्ट की पूश्टी हम नहीं कर दे खेर बोहर गाउं का गैंग्स्टर सुमिट प्लोटरा सरब कारोबार से जुड़ हुआ है साल 2017 में रहतक कोड में हुए गोली कांड और माडर में उस गट नाम टॉप पर था इस गेलावा दिल्ली के मौनू दरियापू ट्रिपल माडर में भी उसे उम्रगेद हुई है और दब जिवत यार जेल में है उसके जेल जाने के बाद जेही उसका चोटा भाई हम उसका सराप का कारोबार संबाल रहा था हमित करीब देड़ मैना पहले ही जेल से बाहर आया था आखिर गेंग्स्टर राहूल बाबा और गेंग्स्टर सुमिट प्लोटरा के बीच क्या दुस्मनी है और गेंग्स्टर राहूल बाबा ने क्यों एक साथ तिन लोगों को मार दिया आई ये जानते हैं दरसल सुत्रों से मिली जानकारी के हिसाब जे ट्रिपल मर्डर एक बदला है एक गेंग्स्टर का बदला कौन सा बदला तो आज जे गरिब दस महीने पहले सुनारिया जेल में गेंग्स्टर राहूल बाबा पर जान लेवा हमला हुआ था चीज में वह बाल बाल बज गया था बताया जा रहा है ट्रिपल मर्डर उस जिगा बदला है यहां जवाल उड़ता है आकिर दस महीने पहले सुनारिया जेल में क्या हुआ था तो सुनो ममा आज दस महीने पहले गेंग्स्टर राहूल बाबा सुनारिया जेल में बन था दो बार आज बजे राहूल बाबा जेल केंटीन के ओर जा रहा था। इस दोरान उसे वहाँ पर अन्य चार केदियों ने गहल लिया। उस बर जेल के ही बरतनों को धार लगा कर बनाएंगे हत्यारों से हमला कर दिया। उस वक्त जेल अधिक शक की रिपोर्ट के मताबिक केदी हमला व राहूल बाबा को तुरंट अस्पिताल लाया गया या डोक्टरों से पता चला कि राहूल बाबा की पस्ट लिया तुट गई है। उसके जरीबर 40 के गरिब नुकिल अधियार के वार के गाउप आये गए है। खेर इसके बावजित उसकी जान बज गई थी। यहां बता द राहूल बाबा पर हमला करने वाले चारों गेदी समिट प्लोटरा के ही गुरुघे थे वोरुसवक प्लोटरा सुनु दरियापुर मडर में तियार जहल में बंध आज भी वहीं बताया जाता है। खबरों के मुताबिक सुनारिया जहल में राहूल बाबा पर हुआ जान ल होती हैं आई ये समझ लेते हैं देखो मामा गैंग्स्टर राहूल बाबा गैंग्स्टर लोरेंस बिश्णों से काफी नदी की सबंद रखता है इस गेलावा राहूल बाबा का कनेक्शन कला जट्ठेडी और अनील चिपी से भी हैं और कला जट्ठेडी अनील चिपी ये सारे लोरेंस के और्गनाइस ग्रैम सिंडिकेट से जुड़े हुए हैं यानि एक दुसरे का साथ देना अर्थियार सुटर मुहाईया कराना एक दुसरे के दुस्मन को खत्म करना, मारना, गड़ जोर से ये लोग ताकतवर बनते हैं यानि साब सब्दों में कहे तो राहूल बाबा, लोरेंस, बिश्णय और कला जठिडी से जुड़ा हुआ है वैसे राहूल बाबा का अपने इलागे में अपना एक अलग गेंग है जिसे आजाद गेंग कहा जाता है सोसल मीडिया पर आपको राहूल बाबा, लोरेंस, बिश्णय कला जठिडी की एक साथ कहीं तस्वीर मिल जाएगी जिससे ये साबित होता है कि ये सार एक ही सिंडिकेट का हिस्सा है दूसरी और सुमित प्लोटरा जो इन दिनों हरियाना और दिल्ली में सबसे ज़्यादे सक्रिय भाव गेंग से जुड़ा हुआ है भाव गेंग का निरत बवाना बंबिया गेंग से गड़ जोड है यानि आप समझ गए होंगे राहूल बाबा लोरेंस बिश्नों सिंडिकेट से जुड़ा हुआ है जबकि प्लोटरा भाव गेंग से निरत बवाना गेंग से और भाव गेंग और लोरेंस बिश्नों गेंग के बीच कटर दुस्मनी है इससे ये कयास लगाया जा रहा है कि रोतक में हुए ट्रिपल मटर के बाद दिल्ली और हरियाना में कोई बड़ा गेंग और हो सकता है तो मम आपको ग्या लगता है कमेंट में ज़रू बताना चलो इस गुज्जु भाई का रमरम मिलते हैं फिर